हेलो दोस्तों, <clears throat> कैसे हैं आप सभी। अच्छा, आज एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं हम, red soil pitches और Black soil pitches के बारे में, ठीक है। तो लास्ट ईयर इंडिया ऑस्ट्रेलिया का बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी का मैच चल रहा था, ठीक है। इंदौर के होलकर स्टेडियम में मैच होना था। तो वहाँ पर पिचेस को लेकर के ना बड़ा बवाल हुआ था, क्योंकि जो मैच होना था वो redsoil की पिच पे होना था, बट कुछ कुछ हिस्से में वहाँ पर Black soil भी पाई गई, मतलब redsoil में Black soil मिक्स पाई गई। तो इस चीज़ को लेकर के ऑस्ट्रेलिया के प्लेयर्स ने बड़ा बवाल किया था। तो अब सवाल ये उठता है कि ये red soil pitch और ये Black soil pitch ये आखिर है क्या, कौन सी पिच बैट्समैन को फेवर करती है, कौन सी पिच बॉलर को फेवर करती है। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है। प्लस मैं आपको इनकी शक्ल भी दिखाऊंगा पिचेस की, कि redsoil की पिच कैसी होती है, Black soil की पिच कैसी होती है, ठीक है। तो टाइम्स ऑफ इंडिया में एक आर्टिकल छपा था, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, ठीक है, red soil versus black soil, है ना। तो पहला पॉइंट है क्या है, वो है less elasticity. Red soil has less elasticity, black soil has more elasticity, ठीक है। अब ज़्यादा इलास्टिसिटी होने की वजह से क्या होता है कि Black soil की पिचेस ज़्यादा लंबा चलती है, ज़्यादा लंबा टिकती है, जल्दी ख़राब नहीं होती, जल्दी क्रम्बल नहीं होती, ठीक है। इसी वजह से क्या होता है कि जो टेस्ट मैचेस होते हैं ना, वहाँ ज़्यादातर Black soil की पिचेस का यूज़ किया जाता है। ऐसा नहीं है कि redsoil का यूज़ नहीं होता, redsoil का भी यूज़ किया जाता है, बट Black soil के कंपैरिजन में कम यूज़ किया जाता है redsoil का, ठीक है। दूसरा पॉइंट है हमारा less clay content, more clay content, ठीक है। Redsoil में क्ले कंटेंट कम होता है, Black soil में ज़्यादा होता है। क्ले कंटेंट का मतलब होता है चिकनी मिट्टी, ठीक है। थर्ड पॉइंट है हमारा लेस वाटर अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी, और Black soil का क्या है, मोर वाटर अब्जॉर्प्शन कैपेसिटी। अब ये जो redsoil है, कम पानी सोखने की वजह से, ठीक है, जो redsoil की पिचेस होती है ना, हमेशा ड्राई रहती है, हमेशा सूखी रहती है, ठीक है। चौथा पॉइंट है हमारा has more silt content. Red soil में क्या होता है ना, सिल्ट कंटेंट ज़्यादा पाया जाता है, इसी वजह से क्या होता है, इसके क्रम्बल होने के चांसेस, इसके टूटने के चांसेस ज़्यादा होते हैं Black soil के कंपैरिजन में। और इसके बाद एक पांचवा पॉइंट मैं अपनी तरफ से ऐड करना चाहूँगा कि ये जो redsoil की पिचेस होती है ना, इस पर ज़्यादा रोलर का यूज़ नहीं किया जाता। जो रोलर्स होते हैं ना, उसका यूज़ redsoil की पिचेस पर ज़्यादा नहीं किया जाता। और वहीं जो Black soil की पिचेस होती है, वहाँ पर आप चाहे हैवी रोलर का यूज़ करो, चाहे हल्के रोलर का यूज़ करो, चाहे तीन बार यूज़ करो, चाहे चार बार यूज़ करो, उसको फ़र्क नहीं पड़ता। Redsoil पे इसलिए नहीं करते रोलर का यूज़ क्योंकि उसके टूटने के चांसेस बढ़ जाते हैं, ठीक है।
अच्छा, ये तो रहा इसका बेसिक। अब हम cricket की लैंग्वेज में समझेंगे कि आखिर ये redsoil होती क्या है और ये Blacksoil की पिचेस क्या होती हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप इसकी शक्ल देख लो। देखो, ये होती है redsoil pitch, आपको रेड रेड नज़र आ रहा होगा, ठीक है। और ये दूसरी वाली है, ये है Blacksoil की पिच, आपको हल्का हल्का सा ब्लैक ब्लैक नज़र आ रहा होगा, ठीक है। तो लाइव मैच में आप पिच की शक्ल देख के ये आइडिया लगा सकते हो कि कौन सी पिच पर ये मैच हो रहा है, ठीक है। तो आप समझते हैं redsoil pitch के बारे में। तो देखिए, ये जो redsoil की पिच होती है ना, ये दो तरीके से बिहेव करती है। एक तो जब ये फ्रेश होती है तब, और एक जब ये क्रम्बल कर जाती है तब, ठीक है। तो सबसे पहले हम समझते हैं जब ये फ्रेश होती है। जब ये पिच फ्रेश होती है ना, तो ये बोथ बैट्समैन और बॉलर ये दोनों का फेवर करती है, ठीक है। देखिए, redsoil की पिचेस जब फ्रेश होती है ना, तो यहाँ पे जो फास्ट बॉलर्स होते हैं, जो आपके सीम बॉलर्स होते हैं, उनको अच्छा बाउंस मिलता है, प्लस अच्छी पेस मिलती है, ठीक है। जिससे होता क्या है कि अगर अच्छा बॉलर है, टैलेंटेड बॉलर है, तो अपनी बाउंस का यूज़ करके, अपनी पेस का यूज़ करके बैट्समैन को परेशान कर सकता है, ठीक है। वहीं अगर अच्छा बैट्समैन है तो वो उसी बाउंस का, उसी पेस का यूज़ करके बॉलर को लंबे लंबे शॉट्स लगा सकता है, ठीक है। बट फर्स्ट इनिंग में ना स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प नहीं होती, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना, फर्स्ट इनिंग में redsoil पर स्पिनर्स को ज़्यादा हेल्प नहीं होती, ठीक है। बट ऐसा ज़्यादातर देखा गया है कि मतलब मैंने तो हमेशा देखा और प्लस अब तक जितने भी मैंने रिकॉर्ड देखे हैं कि redsoil की पिचेस पे ना बैट्समैन ज़्यादा हावी होता है स्टार्टिंग में जब वो फ्रेश होती है, ठीक है। आपको ज़्यादा रन बनते हुए मैक्सिमम टाइम आपको मिलेंगे, ठीक है। प्लस यहाँ पर बैट्समैन को ना सेटल होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाना पड़ता। वो आता है शुरू में एक या दो ओवर खेलेगा मुश्किल से, उसके बाद वो तुरंत सेटल हो जाता है। उसको आइडिया लग जाता है कि ये पिच किस तरीके से बाउंस में हेल्प कर रही है बॉलर को, या फिर आ, ये पिच किस स्पीड से बैट पे आ रही है, ठीक है। तो बैट्समैन जो है ना वो तुरंत सेटल हो जाता है इस पिच पे, ठीक है। ये तो हो गया जब ये विकेट फ्रेश होती है। अब ये बिहेव करती है अलग तरीके से जब ये क्रम्बल हो जाती है, टूट जाती है। तो पिच का टूटना या फिर पिच का क्रम्बल होना डिपेंड करता है कि उस पिच पे कितने ओवर्स का मैच खेला गया है, ठीक है। अब आप ऐसा समझिए कि अगर कोई फ्रेश विकेट है, एकदम फ्रेश विकेट, ठीक है, उस पर एक टी ट्वेंटी आई का मैच होना है, सिर्फ एक टी ट्वेंटी आई का मैच। तो मान लो ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का मैच होना है, तो एक इनिंग पहले इंडिया ने खेली, तो ऐसा नहीं है कि सेकेंड इनिंग आते आते तक पिच टूट जाएगी या फिर ऑस्ट्रेलिया को जो है काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी सेकेंड इनिंग में, ठीक है। ऐसा नहीं है, क्योंकि जो मैच है वो सिर्फ चालीस ओवर का होना है, बीस ओवर का इस साइड से, बीस ओवर का उस साइड से, तो उस कंडीशन में पिच जल्दी टूटती नहीं है, ठीक है। बट अगर मैच होना है ओडीआई का, है ना, पचास ओवर का मैच होना है, तो जो टीम फर्स्ट इनिंग में खेलेगी, ठीक है, उसको तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी, बट सेकंड इनिंग में जो टीम खेलने आएगी ना, उसको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करने को मिलेगी, ठीक है। क्योंकि सेकंड इनिंग तक आते आते जो पिच है ना वो क्रम्बल कर जाती है, वो टूट जाती है, ठीक है।
क्योंकि दोनों साइड पचास ओवर इधर खेल लिए टीम, पचास ओवर खेल लिए तो फिर सिंपल से बात है भैया पिच तो टूटनी टूटनी है, है ना। तो सेकेंड इनिंग में जो टीम खेलने आएगी वहाँ स्पिनर्स हावी हो जाते हैं, ठीक है। वहाँ स्पिनर्स मतलब आप ये समझो कि अच्छा क्वालिटी spinner है तो फिर वो बैट्समैन के ना बैंड बजा देगा, बॉल इतना ज़्यादा टर्न होता है। प्लस वहाँ पे फिर जो सीम बॉलर्स हैं उनकी भी बॉल जो है वो थोड़े रुक के और थोड़ी फंस के जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ अपने दिमाग में याद रखना। टी ट्वेंटी I के केस में पिचेस के टूटने के चांसेस थोड़े कम होते हैं, बट ओडीआई के केस में वो चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं, ठीक है। और अगर टेस्ट मैच है फिर तो आप ये समझो कि फिर तो मतलब वो पिच पूरी बॉलर को ही फेवर करने वाली है, क्योंकि टेस्ट मैच तीन दिन चार दिन चलता है और टेस्ट मैच में अगर redsoil की पिच के ऊपर मैच हो रहा है तो तीसरे दिन चौथे दिन कितना खतरनाक टर्न देखने को मिल सकता है, आप आइडिया लगा सकते हो, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट्स आप ध्यान रखना, ठीक है। अच्छा, अब ये redsoil की पिचेस पाई कहाँ पे जाती है, ठीक है। redsoil की पिचेस आपके सब कॉन्टिनेंट में पाई जाएगी, इंडिया में भी कई जगह redsoil की पिचेस मिलेगी, बट एक परफेक्ट एग्जांपल अगर मैं redsoil की पिचेस का दूँ तो जैसे आपकी वेस्ट इंडीज़ हो गई, ठीक है। वेस्ट इंडीज़ में redsoil की पिचेस काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। अच्छा, अब हम समझते हैं Black soil pitches के बारे में, ठीक है। तो देखिए जो, जो Black soil की पिचेस होती है ना, यहाँ पर बाउंस कम मिलता है बॉलर को। redsoil में क्या होता था कि बाउंस ज़्यादा देखने को मिलता था, बट यहाँ पर क्या है, बाउंस आपको कम देखने को मिलेगा। प्लस यहाँ पे क्या है, स्टार्टिंग से ही बॉल थोड़ा सा रुक के और फंस के आता है। redsoil में क्या था कि स्टार्टिंग में जब विकेट फ्रेश होती थी तो बॉल एकदम अच्छे से बैट पे आता था और अच्छी बाउंस मिलती थी, बट यहाँ क्या है कि बॉल स्टार्टिंग में ना थोड़ा रुक के और फंस के आता है और बैट्समैन को ना यहाँ सेटल होने में टाइम लगता है, ठीक है। यहाँ ऐसा नहीं है कि बैट्समैन आया, उसने एक ओवर खेला और वो एक ओवर के बाद सेटल हो गया पूरी तरीके से, वो पिच को उसने पूरी तरीके से रीड कर लिया, ऐसा नहीं है। यहाँ पर बैट्समैन को पिचेस को रीड करने में ना थोड़ा टाइम लगता है, बट इसकी खास चीज़ क्या है कि अगर बैट्समैन जो है पाँच ओवर, छः ओवर, सात ओवर टिक गया इस पिच पे, उसके बाद वो लंबी इनिंग खेल सकता है और अच्छे खासे रन्स बना सकता है, ठीक है। और दूसरी चीज़ Black soil की क्या है कि भैया ये जल्दी टूटती नहीं है, ठीक है। अब ऐसा नहीं है कि पचास ओवर का मैच होना है, मान लो ओडीआई का मैच, ओडीआई, ओडीआई की सीरीज़ है कोई, है ना, पचास ओवर का मैच होना है, तो फर्स्ट इनिंग में जो टीम खेलने आई, ठीक है, उसके बाद सेकंड इनिंग में जब दूसरी टीम खेलने आएगी तो पिच पूरी तरीके से टूट जाएगी या क्रम्बल हो जाएगी, है ना, बॉलर को बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा हेल्प मिलेगी, ऐसा नहीं है, ठीक है। हेल्प मिलेगी बट redsoil के कंपैरिजन में कम हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखना, ये वाली जो पिचेस होती हैं वो जल्दी नहीं टूटती। और इस तरीके की पिचेस कहाँ पाई जाती हैं, ये भी आपके इंडिया में पाई जाती है। सब कॉन्टिनेंट हो गया, आपकी इंडिया हो गई, बांग्लादेश हो गई, है ना, अफगानिस्तान हो गई। इसका बेस्ट एग्जांपल आप ये ले लो, क्या नाम है, श्रीलंका। श्रीलंका में मैक्सिमम जो पिचेस पाई जाती हैं वो Black soil की पिचेस पाई जाती हैं, ठीक है।
तो ये रहा भैया redsoil और Black soil का सारा हिसाब किताब, है ना, जो आपको मुझे समझाना था, ठीक है। बाकी इसमें कुछ और पूछना हो आपको या कुछ आपके डाउट्स रह गए हो तो आप टेलीग्राम पे आके मेरे से पूछ सकते हो, ठीक है दोस्तों।